आज हम स्वादिष्ट ढाबा स्टाइल पनीर की सब्जी कैसे बनाते हैं, चलिए देखते हैं। पनीर की सब्जी बनाने के लिए स्टोव ऑन करके स्टोव पे पैन रखेंगे। अब हम इसमें थोड़ा तेल डालकर तेल गर्म होने तक इंतज़ार करेंगे। यहाँ मैंने 1 टेबलस्पून ऑयल लिया हूँ। तेल थोड़ा गर्म होने के बाद 2 इंच दालचीनी, 2 इलायची, 6 लौंग इसमें डालेंगे। उसी में 10 गोल मिर्च भी डालेंगे। ये थोड़ा फ्राई होने के बाद अब हम इसमें मीडियम साइज के 3 प्याज के पीसेस डालेंगे। बारीक कटे हुए 4 इंच के अदरक, 7 लहसुन के पीसेस। अब हम इसे थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टोव को मीडियम फ्लेम में रखकर गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा प्याज भुनकर लाइट गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसमें 6 सूखी मिर्च डालेंगे। अब इसे भी थोड़ा मिक्स कर लेंगे। 2 मिनट भुनने के बाद अब हम इसमें 2 बड़े कटे हुए टमाटर डालेंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे 2 मिनट तक और भुनेंगे। सारे अच्छे से भुनकर तैयार हो गए हैं। इसे आप ज़्यादा ना भुने, थोड़ा ही भुने और गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने तक वेट करें। 20 मिनट हो गया है। अब हम ढोकले को एक बार चेक कर लेंगे। देखिए ये ठंडा हो गया है। अब हम इसे मिक्सी में डालेंगे। अब हम इसका फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम नेक्स्ट स्टेप क्या करना है देखेंगे। ढाबा स्टाइल पनीर की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ 200 ग्राम पनीर लिया है और ऐसे मीडियम साइज में स्लाइसेस में कट कर लिए। अभी एक बाउल में इस पनीर के पीसेस को डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सब अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अभी नेक्स्ट क्या करना है देखेंगे। अब हम उसी पैन को स्टोव में रखकर धीमी आंच पर इसे थोड़ा गर्म करेंगे। हमारा पैन गर्म हो गया है। अब हम इसमें 1 स्पून बटर डालकर थोड़ा इसे पिघलने तक वेट करेंगे। देखिए हमारा बटर पिघल गया है। अब हम इसमें पनीर के पीसेस को डालकर इसे थोड़ी देर भुनेंगे। इसे देखिए ये अच्छे से फ्राई हो रहा है। इसे 2 मिनट के लिए थोड़ा और भून लें। देखिए हमारा पनीर अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब हम उसी पैन में 1 टेबलस्पून तेल डालकर तेल गर्म होने तक वेट करेंगे। यहाँ ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने मसाले में भी पहले तेल डाला है। तेल गर्म होने के बाद अब हम इसमें मसाला डालकर मसाले को अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक, 1/4 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे भूनते वक्त बीच-बीच में ऐसे चलाते रहिए। ऐसे चलाने से हमारा मसाला जलेगा नहीं और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें। देखिए हमारा मसाला बिल्कुल भी पैन में नहीं चिपक रहा है, यानी हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से इसे थोड़ा उबाल आने तक वेट करेंगे। अब इसे ढककर 3 से 4 मिनट तक वेट करेंगे। 4 मिनट के बाद हमारा मसाला अच्छे से पका है कि नहीं, चलिए चेक करते हैं। हमारा मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें 1/4 टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर डालेंगे और आधा टीस्पून धनिया पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से पककर तैयार हो गया है। अब हम इसमें पहले से जो फ्राई करके रखे थे पनीर, उसे इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे 5 से 10 मिनट तक थोड़ी देर और पकाएंगे। चलिए देखते हैं दोस्तों हमारा पनीर की सब्जी बनकर तैयार हुआ है कि नहीं। देखिए हमारा सब्जी बन गया है। अब हम इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे। हमने मसालों के साथ पनीर को भुना था, जिससे हमारा सब्जी बहुत ही Tasty बनेगा। आप भी ऐसा सब्जी ज़रूर ट्राई करें। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ढाबा स्टाइल पनीर की सब्जी बनकर तैयार हो गया है। आप इसे रोटी या पूरी किसी के साथ भी बना सकते हैं, रोटी या पूरी के साथ खा सकते हैं। अंत में थोड़ा सा बटर डालकर सर्व कीजिए।